नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है उन्नीस जून शनिवार शाम सवा पांच बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। अलवर के E S I C medical college में कॉन्ट्रैक्ट पर एक सौ आठ पदों पर की भर्ती में जमकर भ्रष्टाचार हुआ है। ए सी बी की रेड के बाद लगातार नए खुलासे हो रहे हैं। भर्ती करने वाले एम जे सोलंकी कंपनी के संचालक व कर्मचारियों से बीस लाख रुपए की अधिक की जब्ती के बाद कॉलेज के दस्तावेजों की छानबीन हुई है। पता चला है कि मेडिकल कॉलेज के डीन सहित चार अफसरों ने बिना कागज लिए ही अठहत्तर लोगों को नौकरी दे दी है। इनमें से बारह नर्सिंग कर्मी और बीस नर्सिंग सहायक तो ड्यूटी भी कर रहे थे। केवल नब्बे में से बारह अभ्यर्थियों के ही दस्तावेज मिले हैं। राजस्थान में शुक्रवार को मानसून की दस्तक के साथ ही बारिश का दौर भी शुरू हो गया। दक्षिण राजस्थान के रास्ते आए मानसून के बादलों ने झालावाड़ को तरबतर कर दिया। बांसवाड़ा, राजसमंद और प्रतापगढ़ जिले के कुछ हिस्सों में मानसून की पहली बारिश में तीन इंच से ज्यादा पानी बरसा। पाली में तेज बारिश के बाद सूखी पड़ी बरसाती नदियां बहनी शुरू हो गई। मौसम विभाग ने आज भी इन क्षेत्रों में मध्यम दर्जे की बारिश होने और आसमान में दिन भर बादल छाए रहने का अनुमान जताया है। प्री मानसून से जोधपुर और अजमेर संभाग के कई जिलों में बारिश हुई। मौसम विभाग से जारी डेटा के मुताबिक बीती रात बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, सिरोही, झालावाड़ा, राजसमंद, पाली सहित एक दर्जन से अधिक जिलों में अच्छी बारिश हुई। राहुल गांधी के जन्मदिन पर आज कांग्रेस के छात्र संगठन एन एस यू आई के रन फॉर रन नाम से हुई दस किलोमीटर की मैराथन रेस में युवा तो खूब दौड़े, लेकिन कांग्रेस के बड़े नेता केवल हरी झंडी दिखाकर रवाना हो गए। राहुल गांधी के बर्थडे पर जयपुर में अल्बर्ट हॉल से ओ टी एस से दोनों तरफ मिलाकर दस किलोमीटर दौड़ना था। एन एस यू आई के कार्यकर्ता और युवा बड़ी संख्या में दौड़ते दिखे, लेकिन मैराथन की शुरुआत करने के लिए आए कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष और मंत्रियों में खेल मंत्री अशोक चंदाना को छोड़कर कोई नहीं दौड़ा। मैराथन को कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास, कृषि मंत्री लालचंद कटारिया, खेल मंत्री अशोक चंदाना, एन एस यू आई प्रदेशाध्यक्ष अभिषेक चौधरी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। रेलवे बोर्ड ने अपने कर्मचारियों को बड़ी राहत दी है। रेलवे कर्मचारी अब बिना रेलवे अस्पताल से रेफर हुए सीधे निजी अस्पताल में इलाज करा सकते हैं। संयुक्त सचिव सुभाष पारिक ने बताया कि ए I R F के महामंत्री एस टी मिश्रा और ए जी एस मुकेश माथुर ने रेलवे बोर्ड से कहा था कि वे आपात स्थिति में रेल कर्मियों को सीधे निजी अस्पताल में इलाज करवाने की अनुमति दें, ताकि उन्हें तुरंत बेहतर इलाज मिल सके और उनकी जान बच सके। इसके बाद हाल ही में रेलवे के निदेशक वित्त जी प्रिया सुदर्शनी ने उत्तर पश्चिम रेलवे सहित देश के सभी सत्रह जोनल रेलवे को एक आदेश जारी किए हैं। राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के लिए राज्य सरकार की ओर से आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को अन्य आरक्षित वर्गों के समान अधिकतम आयु सीमा में छूट दिए जाने के संबंध में लिए गए निर्णय के अनुरूप वे भी रीट परीक्षा के लिए आवेदन के लिए पात्र होंगे। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थी इक्कीस जून से पांच जुलाई की रात्रि बारह बजे तक पूर्व में निर्धारित शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इसके लिए राज्य सरकार की घोषणा के बाद अब राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने भी आदेश जारी कर दिए हैं।
प्रदेश में जहां पाली, बांसवाड़ा और कई अन्य इलाकों में मानसून ने दस्तक दे दी है, वहीं उत्तरी जिले श्री गंगानगर में भी अभी मानसून की कोई संभावना नहीं है। अगर इससे पहले बरसात हुई भी तो यह किसी लोकल डिस्टर्बेंस का ही परिणाम होगी। स्थानीय मौसम विशेषज्ञ बताते हैं कि श्री गंगानगर में बीस दिन बाद इसकी शुरुआत रहती है और जरूरी नहीं कि यह भी इलाके पर जुलाई के दूसरे सप्ताह तक असर दिखा सके। कई बार इलाके में वर्षा के लिए अगस्त तक इंतजार करना पड़ता है। राजसमंद शहर में बाढ़ ही खेत को खा रही है। नगर परिषद के एक स्थायी सफाई कर्मचारी को शुक्रवार को लोहे की भारी जाली चुराते हुए सभापति ने ही पकड़ लिया। आरोपी युवक के खिलाफ राजनगर थाने में हाथों हाथ मामला भी दर्ज करवा दिया गया। इधर उसे आयुक्त ने सस्पेंड भी कर दिया। हुआ यूं कि शहर में बरसात पूर्व नालों की सफाई का कार्य चल रहा है। इस दौरान सौ फीट रोड पर सभापति अशोक टांक खड़े थे। यहाँ एक युवक ने दिन दहाड़े ही नालों पर ढकी लोहे की दो भारी भरकम जाली उठाकर सड़क किनारे रख दी। एक जाली को दो अन्य युवकों की मदद से उसने स्कूटी पर रखा और ले जाने लगा। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की अध्यक्षता में शुक्रवार को मंत्रिमंडल की बैठक हुई। इसमें छठे वेतन आयोग की अधिकांश सिफारिशों को मंजूरी दे दी गई। ये सिफारिशें एक जुलाई से लागू कर दी जाएंगी। छठा वेतन आयोग एक जनवरी दो हज़ार सोलह से प्रभावी माना जाएगा। इस फैसले से सूबे के पांच लाख चार हजार सरकारी कर्मचारियों और सेवामुक्त कर्मचारियों को लाभ होगा। इसके अलावा सरकारी कर्मचारियों का न्यूनतम वेतन छह हजार नौ सौ पचास रुपए प्रति माह से बढ़ाकर अठारह हजार रुपए प्रति माह करने की भी मंजूरी दी गई है। दौसा जिले में प्री मानसून के बाद कई क्षेत्रों में किसान खरीफ फसलों की बुआई में जुट गए हैं। इसके साथ ही आगामी दिनों में बारिश आने से पूर्व की तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। जिला मुख्यालय से सटे आसपास के क्षेत्रों में काश्तकारों ने सब्जी और चारे के साथ ही अन्य फसलों की बुआई की है। महुआ, सिकराय व बांदीकुई क्षेत्र के किसानों द्वारा ज्वार, बाजरा, मूंगफली, मक्का, मूंग आदि खरीफ की फसलों की बुआई कर खेतों की निराई गुड़ाई तैयारी की जा रही है। उत्तराखंड में मानसून शुरुआत से ही खौफनाक रूप दिख रहा है। कई घंटों से हो रही मूसलाधार बारिश से नदियां उफान पर है। बरसाती नालों में भी पानी बढ़ गया है। ऋषिकेश और हरिद्वार में गंगा का जलस्तर बढ़ गया है। इस कारण अलर्ट जारी किया गया है। गंगा, गौरी, शारदा, अलकनंदा, मंदाकिनी और नंदाकिनी नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। सुप्रीम कोर्ट की जज इंदिरा बनर्जी ने चुनाव के बाद बंगाल में हुए हिंसा की सुनवाई करने वाली बेंच से अपना नाम वापस ले लिया है। जस्टिस बनर्जी कोलकाता की रहने वाली हैं। उन्होंने कहा कि वो इस केस की सुनवाई नहीं करना चाहती हैं। बता दें कि बंगाल में दो मई को विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी। इस दौरान बी जे पी के दो कार्यकर्ताओं की मौत हो गई थी। अब इनके परिजनों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है।
भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर गंभीर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि अब उन्हें हर वो सुविधा चाहिए जो यह बताए कि वह दिल्ली के राजा है। आदेश गुप्ता ने कहा कि केजरीवाल ने अपने सरकारी आवास के नवीनीकरण पर दस करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च कर दिया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।